नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। आज के video में बात करूंगी एक ऐसे घरेलू नुस्खे के बारे में जिससे आप बहुत ही आसानी से सिर पे dandruff की प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। ज़्यादातर मार्केट में बहुत ढेर सारे ऐसे शैम्पू आते हैं जिनके आप प्रयोग से dandruff दूर तो कर सकते हैं, पर आपको इसके कहीं ना कहीं साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलेंगे और आप लास्ट में देखोगे कि आपको hair fall जैसी प्रॉब्लम होने लगी है। ऐसे में ये घरेलू नुस्खे बहुत ही अच्छे से वर्क करते हैं बिना ही किसी साइड इफ़ेक्ट्स के। तो ये जो dandruff जैसी प्रॉब्लम है ये आमतौर पर हर दूसरे इंसान को रहती ही रहती है और जाड़े के सीज़न में आते ही ये प्रॉब्लम बढ़ जाती है। अगर किसी को नहीं भी है तो गर्मी में नहीं है तो मगर ठंडियों में हो जाती है और बहुत लोगों को ये dandruff जैसी प्रॉब्लम बारह महीने ही रहती है। अगर वो बाज़ार के मिले हुए dandruff जैसे को दूर करने के लिए बाज़ार के केमिकल से बने हुए dandruff को हटाने के लिए जो शैम्पू आता है उसका प्रयोग करेंगे तो एक समय के बाद वो देखेंगे उनको hair fall जैसी प्रॉब्लम होने लगेगी। ऐसे में अगर आप इस घरेलू नुस्खे का प्रयोग करते हैं तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं दिखेंगे देखने को और बहुत ही अच्छे से आपको dandruff जैसी प्रॉब्लम का फेस नहीं करना पड़ेगा। तो video स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और video को लाइक कीजिएगा। तो इस नुस्खे को बनाने के लिए नींबू और नारियल की तेल की ज़रूरत होती है। जैसा कि आप सभी जानते हो कि नींबू में साइट्रिक एसिड होता है जो dandruff को दूर करने में कारगर होता है। तो चलिए बात करते हैं इसको कैसे बनाते हैं। इसको बनाने के लिए आपको एक कटोरी में दो चम्मच नारियल का तेल लेना है और हल्का सा गर्म करके फिर इसमें दो चम्मच नींबू का रस मिला लेना है। फिर इसे अच्छे से मिक्स करके आप अपने बालों के रूट्स में, मीन्स जो आपके बालों के जड़ हैं, उस पर बहुत अच्छे से लगाना है। इसके बाद आपको हल्के हाथ से दो मिनट तक लगातार मसाज करना है। मसाज करने के बाद इसे 20 मिनट के लिए छोड़ दें। फिर आप इसको अपने बालों को शैम्पू से धुल लें। इस घरेलू नुस्खे को हफ्ते में दो से तीन बार ही करना है। आप खुद ही देखेंगे कुछ ही हफ्तों में आपको बहुत ही बेहतर परिणाम मिलेगा।
यदि आपको बहुत ही ज़्यादा dandruff जैसी प्रॉब्लम है तो इसे नुस्खे को आप हफ्ते में कम से कम तीन बार तो ज़रूर ही करें और अपने बालों से dandruff को दूर कर लें। तो आई होप ये आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को वॉच करने के लिए थैंक यू.